नमस्कार, HBN 24 news में आप सभी का स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर, एक बार फिर से आईएमडी ने हरियाणा के तेरह जिलों में बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है। जी हां, लगातार हो रही बारिश से हरियाणा के लोग पहले से ही परेशान हैं कि एक बार फिर से बड़ी अपडेट आ चुकी है कि तेरह जिलों में फिर से बारिश हो सकती है। चौबीस घंटे में नारनौल सबसे ठंडा व अम्बाला सबसे गर्म अंकित किया गया है। पंद्रह के बाद फिर से मानसून सक्रिय होने जा रहा है। बताना चाहूँगा कि महेंद्रगढ़ को छोड़ दें तो प्रदेश के किसी भी हिस्से में बारह घंटे से बारिश की कोई गतिविधि अभी तक नहीं हुई है, लेकिन तेरह जून को तेरह जिलों में येलो अलर्ट जारी किया गया है और आने वाले चौबीस घंटों में फिर से अलर्ट जारी किया जाएगा। मौसम विशेषज्ञों का मानना है कि पंद्रह अगस्त के बाद प्रदेश में मानसून की सक्रियता बढ़ने के आसार है। पाँच दिन में सात परसेंट बारिश कम हो चुकी है। मौसम विशेषज्ञों ने बताया कि मानसून का पश्चिमी छोर सामान्य स्थिति के उत्तर में हिमाचल के तलहटियों की तरफ बढ़ने से राज्य में मानसून में बारिश की गतिविधियां कई दिनों से कमी दर्ज की गई है। कुरुक्षेत्र में ज़्यादा व हिसार में कम बारिश है। मानसून सीजन में प्रदेश में बत्तीस परसेंट ज़्यादा बारिश अंकित की गई है। हिसार, जींद व फतेहाबाद में सामान्य से कम बारिश बारिश अंकित की गई है। नौ जिलों में ज़्यादा बारिश जो है अंकित की गई है। इसी बीच अभी की बड़ी खबर आपको बता दें कि चौदह अगस्त के दौरान राज्य में मौसम परिवर्तनशील रहेगा और पंद्रह अगस्त तक फिर से मौसम की सक्रियता बढ़ने की संभावना यहाँ पर मौसम विभाग के द्वारा अंकित की गई है। और जिलों की बात की जाए तो आपको बता दें कि हरियाणा के किसी भी ज़िले में जो है बारिश हो सकती है। नारनौल में ज़्यादा बारिश की संभावना बताई गई है। तेरह जिलों में लगभग बारिश जो है चौदह व पंद्रह अगस्त को हो सकती है। बाकी जिलों में मौसम सामान्य रहने वाला है। अधिक जानकारी के लिए आप वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। जुड़े रहिएगा H B N twenty four news के साथ। जय हिंद।